Good morning students, welcome back. Now we are continue our topic before the industrial revolution, यानी कि औद्योगिक क्रांति से पहले। यहाँ पर एक टर्म्स बनेगी that is called proto industrialization, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, आदि औद्योगिकीकरण कहते हैं। तो बिफोर द इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन यानी कि औद्योगिक क्रांति आने से पहले भी हम लोग प्रोडक्शन करते थे और ये प्रोडक्शन मेनली घरों के अंदर ही किया जाता था, इसलिए इसको हम लोग नाम देते हैं proto industrialization. That is most important term that is called in Hindi आदि औद्योगिकीकरण कहते हैं। प्रोटो का मीनिंग क्या होता है, इंडिकेटिंग द फर्स्ट और अर्ली फॉर्म ऑफ समथिंग, यानी कि पहली या प्राथमिक जो स्थिति होती है किसी भी चीज की उसको जो रिप्रेजेंट करते हैं उसके लिए हम वर्ड यूज करते हैं प्रोटो। तो इंडस्ट्री आने से पहले प्रोडक्शन कैसे होता था, घरों में प्रोडक्शन होता था, उसी को नाम दिया जाता है proto industrialization. That is most important term which we have to be talk firstly. So we will continue our topic. All too often associated with industrialization with the growth of factory industry. कहते हैं कि अगर हम लोग बात करें इंडस्ट्रियलाइजेशन की, इंडस्ट्रियलाइजेशन का संबंध किसके साथ है, with the growth of factory industry, यानी कि फैक्ट्री जो इंडस्ट्री है उनकी ग्रोथ के साथ है। When we talk of industrial production, कहते हैं कि जब हम इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन के बारे में बातें करते हैं we refer to factory production. तो जनरली हम किसकी ओर संकेत करते हैं, फैक्ट्री प्रोडक्शन की ओर। तो यहाँ पर देखा हमने कि जो जनरली अगर हम बात करें फैक्ट्री इंडस्ट्री के का जो ग्रोथ होता है उसी को हम लोग इंडस्ट्रियलाइजेशन कहते हैं। और अगर हम इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन की बात करें, फैक्ट्री प्रोडक्शन को इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन का नाम दिया जाता है। When we talk of industrial worker we means factory worker. कहते हैं कि जब हम इंडस्ट्रियल वर्कर की बात करते हैं तो जनरली हमारा मीनिंग होता है कि फैक्ट्री के worker. Histories of industrialization very often begin with the setting of first factory. कहते हैं कि जैसे ही पहली फैक्ट्री लगी थी तभी औद्योगिकीकरण का इतिहास हमारा शुरू हो चुका था। There is a problem with such idea even before factory began do landscape of England and Europe. There was a large scale of industrial production for the international market. कहते हैं कि जैसे ही जनरली हम बात करें सबसे पहले जो फैक्ट्री लगाई गई थी इंग्लैंड में, यूरोप के अंदर, तो तभी से ही हमारा जो इंटरनेशनल मार्केट के लिए प्रोडक्शन करना शुरू किया था इंग्लैंड यूरोप ने, तभी से हमारा जो औद्योगिकीकरण का इतिहास उसकी शुरुआत हो जाती है। This was not based on factory, this was not based on factory. कहते हैं कि उन्होंने फैक्ट्री के आधार पर उत्पादन नहीं किया। Many historian now refer to this phase of industrialization to proto industrialization. कहते हैं कि बहुत सारे इतिहासकारों ने इसी चरण को क्या नाम दिया है, औद्योगिकीकरण का आदि औद्योगिकीकरण, यानी कि इस फेज को इंडस्ट्रियलाइजेशन की बजाय उन्होंने क्या कहा, प्रोटो इंडस्ट्रियलाइजेशन, आदि औद्योगिकीकरण का, यानी कि इंडस्ट्रियलाइजेशन, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट होने से पहले इंग्लैंड और यूरोप की मार्केट, यानी कि जो इंग्लैंड और यूरोप है वो इंटरनेशनल मार्केट के लिए प्रोडक्शन करते थे, इसी को नाम दिया गया है proto industrialization. In 17th and 18th century, merchant from the town in Europe began to moving from countryside, supplying moving to peasants and artists. कहते हैं कि 17 और 18 सेंचुरी में मर्चेंट्स थे from the towns in Europe, Europe की टाउन से begin moving to the countryside. कहते हैं कि उन्होंने क्या किया, उन्होंने गांव जाना शुरू किया, supplying money to the peasants and artist, artisan. उन्होंने क्या किया, जो पीजेंट्स होते हैं, आर्टिशियन होते हैं, उनको एक तरह से मनी की सप्लाई की।
Persuading them to produce for the international market, और उन्हें एग्री किया कि वो इंटरनेशनल मार्केट के लिए प्रोडक्शन करे। यानी कि जो व्यापारी थे, मर्चेंट थे, वो सेवनटीन और एटीन सेंचुरी में गाँव की तरफ जाने लगे और उन्होंने वहाँ जाकर मतलब जो पीजेंट्स थे और आर्टिशियन थे उनको पैसे देने शुरू किए कि वो इंटरनेशनल मार्केट के लिए प्रोडक्शन शुरू करें। With the expansion of the world trade and acquisitions of the colonies in different part of the world, the demand of goods began growing. कहते हैं कि जैसे ही अगर हम बात करें विश्व व्यापार की, विश्व व्यापार बढ़ने लगा तो जो वर्ल्ड के अधिकतर कंट्री है उसमें ट्रेड की मांग भी ज़्यादा होने लगी। This was because of the urban craft and trade guilds were powerful. कहते हैं कि इस तरह से जो गिल्ड्स थे, या गिल्ड्स बोलते हैं ग्रुप ऑफ ए ट्रेडर, यानी कि जो व्यापारियों के संघ थे या व्यापारियों के ग्रुप थे वो ज़्यादा शक्तिशाली बन गए अर्बन एरिया के अंदर। These were association of producer that train craft people, maintain control over production. अब देखिए इसके फंक्शन क्या होते थे, जो गिल्ड्स है, गिल्ड्स बोलते हैं ग्रुप ऑफ ट्रेडर, व्यापारी संघ को। क्या क्या फंक्शन थे? They were association of producer, association of producer कहते कि वो अपना एक संगठन बना लेते थे उत्पादकों का, that train the craft people, और लोगों को वो ट्रेनिंग देते थे काम करने की, मेंटेन कंट्रोल ओवर प्रोडक्शन, प्रोडक्शन के ऊपर कंट्रोल रखते थे, regular competition and price, regulate competition and price, यानी कि जो प्राइस होते थे उनके ऊपर और कंपटीशन होता था जो उसके ऊपर अपना नियंत्रण रखते थे, and restricted the entry of new people who into trade, और जो नए लोग एंट्री करते थे व्यापार के अंदर उनके ऊपर भी रोक लगाते थे। तो that is most important. Guilds याद रखें, ग्रुप ऑफ ट्रेडर, व्यापारियों का जो ग्रुप होता था, व्यापारियों का जो ग्रुप होता था उसी को हम गिल्ड्स कहते हैं। What are the main function of guild, that is NTSE question that is given in one marks. Which of the following that is in negative sense, so you must have to be remember what are the function of guilds. Guilds के फंक्शन क्या होते थे। Ruler guarantee different guilds the monopoly right to produce and trade to specify product. कहते कि कई बार जो रूलर होते थे, राजा होते थे, वो भी इनको एकाधिकार, मोनोपोली होता है, एकाधिकार प्रदान करते थे कि आप लोग ही प्रोडक्ट बनाए और आप लोग ही इन प्रोडक्ट के ऊपर नियंत्रण करें। It was therefore difficult to new merchant to set up business in town. कहते कि इसलिए एक नए व्यापारी के लिए शहर में आकर अपना बिजनेस सेटअप करना बड़ा ही मुश्किल काम था। So they turn on to the country side, इस कारण से वो ज़्यादातर कंट्री साइड में जाते थे ट्रेडर व्यापार करने के लिए। In the countryside, poor peasants and artists began to working in, uh, working for merchant. कहते कि गांव के अंदर ज़्यादातर जो वर्कर थे और जो मर्चेंट्स थे उन्होंने काम करना शुरू किया। As you have seen in text book last year that the time was open field were disappearing and common were being enclose. कहते हैं कि जैसा कि लास्ट ईयर आपने पढ़ा, यहाँ पर हम लोग बात करें तो कलेक्टिव फार्मिंग की बात करें हम लोग generally, cottage and poor peasants who had earlier depend on common lands their survival gathering firewood burn vegetables sell straw had now to be alternative source of income. कहते हैं कि पहले लोग जो खेती बाड़ी करते थे वो सामूहिक खेती हो चुकी थी, इसलिए क्या है लोगों के लिए अपना रोजी रोटी चलाने के लिए लकड़ी इकट्ठी करना, Vegetables, hay and straw, यानी कि जो घास फूस होता है वो इकट्ठा करना है। To now look alternative source of income, यानी कि अलग से सोर्स बन चुके थे लोगों को इनकम कमाने के। Many had tiny plots of land which could not provide work for the merchants in thousands. So when merchants came to around often advance to produce goods for them. कहते कि कई बार ये जो मर्चेंट्स शहर से गांव आते थे तो इनको एडवांस भी पैसे प्रोवाइड करते थे। Peasant household eagerly agree, कहते कि जो पीजेंट्स थे या घरेलू जो काम करने वाले लोग थे वो अपनी इच्छा से सहमत हो जाते थे काम करने के लिए by working for the merchant, यानी कि मर-, मर्चेंट्स के लिए वो काम करते थे। They could remain, they could remain in the countryside and continue to cultivate their small plot. कहते कि वो गांव में ही रहते थे और अपने जो छोटे मोटे प्लॉट होते थे उनके ऊपर खेती बाड़ी भी करते थे। Income from proto industry production supplement their shrinking income from cultivation. It is also allow them fuller of the family labour source. कहते कि इस तरीके से क्या हुआ, यानी कि वो खेती बाड़ी भी कर लेते थे अपनी और वो इंडस्ट्री में भी काम करते थे। इस तरीके से क्या है, उनकी फैमिली की जो इनकम है वो बढ़ने लगी। Within the system of the close relationship developed between town and countryside, merchants were based on town but the work was done mostly in the countryside. कहते हैं कि मर्चेंट वैसे तो जनरली शहरों में रहते थे लेकिन जो काम होता था उनका वो गांव में किया जाता था। ये merchant clothier in England purchase wool from the wool stapler. कहते हैं कि वूल स्टेपलर, यहाँ पर हम इनके बारे में डिस्कशन करेंगे। स्टेपलर क्या होता है, फुलर क्या होता है, कार्डनिंग क्या होता है और कार्डनिंग क्या होता है। पहले हम इनके बारे में बात करते हैं, वर्ड्स से कंप्लीट आगे डिस्क्रिप्शन दिए गए। स्टेपलर क्या होता है, person who staple और sort wool according to its fibre. कहते हैं कि एक ऐसा व्यक्ति जो वूल को स्टेपल करता है अकॉर्डिंग टू इट्स फाइबर, यानी कि इसके फाइबर के according, that is called stapler, यानी कि स्टेपल करने वाला, वूल को स्टेपल करने वाला। Fuller, a person who fulls, that is gather cloth by pleating. कहते हैं कि एक ऐसा व्यक्ति fulls, that is gathering cloth, यानी कि जो कपड़े को इकट्ठा करता है उसको हम लोग बोलते हैं फुलर। और कार्डनिंग का मतलब क्या होता है, the process in which fibre such as cotton और wool are prepare prior to spin, यानी कि कातने बुनने से पहले जो तैयार किया जाता है कपड़ा उसको बोलते हैं हम लोग कार्डिंग। कार्डिंग करना, ये तो सारे वर्ड रिपीट होते हैं यहाँ पर। Stapler and carried the spinner yarn that spun subsequently stage to produce weaver, fuller and then, uh, to dyer. कहते हैं कि उसके बाद जो स्टेपलर किया जाता था फिर उसको फुलर किया जाता था एंड then to Dyer, और उसको फिर डायर के पास भेजा जाता था। The finishing was done in London before the expert merchant sold in cloth the international market. London in fact come to be known as the finishing centre. Most important है, यानी कि कपड़े का, यानी कि ये सारी प्रक्रिया होने के बाद, स्टेपल होने के बाद, फुलर होने के बाद, तो कंप्लीटली वो कपड़ा जो तैयार होता था उसको इंटरनेशनल मार्केट के लिए तैयार किया जाता था। और फिनिशिंग सेंटर कौन सा शहर बना उस, उन दिनों में, London. In fact come to be known as finishing centre, that is most important, you may have to be outline. Finishing centre के नाम से किसको जाना गया, लंदन को जाना गया। The proto industrial system was the part of network of commercial exchange. कहते हैं कि।